Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे bhindi do pyaza ki recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये बहुत टेस्टी बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले मैं अपनी भिंडी को एक एक इंच के टुकड़ों में काट लूँगी और दो टमाटर को पीस लूँगी। एक प्याज को मैं बड़ा बड़ा काट कर अलग अलग कर लूँगी और एक प्याज को मैं छोटा छोटा काट लूँगी। एक लाल मिर्च लूँगी और एक जिंजर गार्लिक का पेस्ट लूँगी। उसके बाद मैं तेल गरम कर कर अपने प्याज को शैलो फ्राई कर लूँगी। मैं इन्हें ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, सिर्फ हल्का हल्का फ्राई करूँगी। जब ये फ्राई हो जाएंगे तो मैं इन्हें निकाल लूँगी। देखिए ये फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी ऑयल में हम अपनी भिंडी डाल देंगे और इन्हें भी हम शैलो फ्राई कर लेंगे। हम इन्हें डीप फ्राई कर कर नहीं बनाएंगे, हम इसे कम ऑयल में ही बनाएंगे। उसके बाद मैंने उसी ऑयल में अजवाइन, जीरा और लाल मिर्च डाल दिया है। अजवाइन से भिंडी का टेस्ट अच्छा आता है। अब मैं इसमें प्याज डाल दूंगी। अब मैंने इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाले हैं। उसके बाद मैं इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दूंगी और इन्हें अच्छे से मिलाऊंगी और इन्हें दो तीन मिनट के लिए पका लूँगी। उसके बाद मैं इसमें अपना टमाटो प्यूरी डालूँगी, नमक डालूँगी, हल्दी डाल दूँगी, आधा चम्मच मैं इसमें हल्दी डाल दूँगी और आधा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च डाल दूँगी और मैं इसमें कोरिएंडर पाउडर डाल दूँगी, धनिया पाउडर आधा चम्मच। उसके बाद इन्हें अच्छे से मिलाऊंगी और दो तीन मिनट के लिए कुक होने दूँगी। दो तीन मिनट बाद मैं इसमें दो चम्मच फेंटा हुआ दही डाल दूँगी और दही डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट जाएगा। अब ये कुक हो चुका है। अब मैं इसमें अपनी भिंडी ऐड कर दूँगी। भिंडी ऐड करने के बाद मैं इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए कुक होने दूँगी। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे देख लेती हूँ। भिंडी मेरी कुक हो चुकी है। अब भिंडी कुक होने के बाद मैं इसमें बड़ा कटा हुआ प्याज जो हमने शैलो फ्राई किया था उसको डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिलाएंगे। देखिए हमारी bhindi do pyaza बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.